नमस्कार दोस्तों, ConceptKing में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये घटना चक्र भूगोल की हम बुक पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने 12 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। ये तेरहवां चैप्टर है अधीन क्षेत्र। आज इस वीडियो में हम अधीन क्षेत्र को पढ़ेंगे और एक चौदहवां चैप्टर है लैंडलॉक्ड कंट्री जिसको बोलते हैं, उसको पढ़ेंगे। और कुछ छोटे छोटे चैप्टर हैं, जैसे पंद्रहवां चैप्टर है देशों के पुराने नाम, और सोलहवां चैप्टर है अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखाएँ। तो इन छोटे छोटे चैप्टर्स को देखेंगे, इनसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते एग्जाम में, फिर भी हमें तो इसमें देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन किस प्रकार से एग्जाम में पूछे गए हैं। बेशक एक या दो क्वेश्चन ही पूछे गए हैं। तो चलिए आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। देखिए ये वाला चैप्टर है अधीन क्षेत्र, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, तो पढ़ते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन देखेंगे आप, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। देखिए ये कुछ क्षेत्र दे रखे हैं और हमें बताना है ये किस देश के मतलब अंडर में है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा ये टॉपिक है, कुछ ही कुछ ही क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, पाँच सात क्वेश्चन कुल मिला के इसमें पूछे गए हैं। देखिए अगर आप पहला क्षेत्र देखेंगे मार्टिनिक, फिर सांता क्रूज देखेंगे, तो सांता क्रूज पर स्पेन का अधिकार है, ठीक है। तो सांता क्रूज पर किसका अधिकार है? स्पेन का। तो डी का आप टू टिक करेंगे, है ना। तो सांता क्रूज पर किसका अधिकार है? स्पेन का है। और फिर ग्रीनलैंड पे किसका अधिकार है? डेनमार्क का है। तो डेनमार्क का है ये रहा बी, तो बी का है थर्ड, तो बी का आप थर्ड देखेंगे, ठीक है। और जो आपका क्रिसमस द्वीप बचा है इस पे किसका अधिकार है? इस पे है ऑस्ट्रेलिया का, तो ए का फोर, तो ए का फोर देखेंगे। और फ्रांस बचा, फ्रांस का हो गया मार्टिनिक, ठीक है। तो अगर आप इस बेस पे देखेंगे, देखें यहाँ पे इन्होंने कोई आंसर नहीं दे रखा है, लेकिन अगर हमें लगाना ही आंसर इसका, तो आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया आपका क्रिसमस द्वीप है, तो ए का फोर है, तो ए आपका ये रहा, और फोर किस में? केवल बी में, तो हम यहाँ पे बी टिक करेंगे। हालांकि इसका जो राइट आंसर है घटना चक्र में नहीं दे रखा है, लेकिन जो क्षेत्र है आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया पे, ऑस्ट्रेलिया जो है मतलब अधीन क्षेत्र कौन सा है? क्रिसमस, क्रिसमस द्वीप। तो क्रिसमस द्वीप पे किसका अधिकार है? ऑस्ट्रेलिया का है। ग्रीनलैंड पे किसका अधिकार है? डेनमार्क का है। तो ग्रीनलैंड तो हमें पता है ये कहाँ पर है? नॉर्थ अमेरिका, है ना। अगर आप देखेंगे नॉर्थ अमेरिका से ऊपर कनाडा आ जाएगा, कनाडा के आप पूरब में जाएंगे तो वहाँ पे ग्रीनलैंड है, ठीक है। तो ग्रीनलैंड पे किसका अधिकार है? डेनमार्क का है। और सांता क्रूज पे किसका अधिकार है? स्पेन का है। और क्रिसमस द्वीप पे किसका अधिकार है? ऑस्ट्रेलिया का है। तो इस बेस पे हम बीस का राइट टिक कर देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश भौगोलिक रूप से अमेरिका में स्थित होने पर भी राजनीतिक दृष्टि से यूरोप का भाग है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आप इनमें देखेंगे तो ग्रीनलैंड, तो ग्रीनलैंड नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। तो अमेरिका में होते हुए भी राजनीतिक दृष्टि से किसका भाग है? यूरोप का। देखिए भौगोलिक रूप से तो अमेरिका के पास है, लेकिन डेनमार्क कहाँ पर है? डेनमार्क आपका यूरोप में है, तो डेनमार्क का इस पे अधिकार है ग्रीनलैंड पे, तो राइट आंसर है सी। ठीक है, तो राइट आंसर इसका सी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए इसमें कुछ स्थान यहाँ पे दे रखे हैं मानचित्र में, और ये मानचित्र किसका है? ये साउथ अमेरिका का है। ये तो आपको पता ही होगा, साउथ अमेरिका का ये, वो सॉरी, ये अफ्रीका का मैप है, ये मेडागास्कर है यहाँ पे। ठीक है, तो अफ्रीका का मैप है, ये देखिए सऊदी अरब है यहाँ पे, अरब प्रायद्वीप, इससे आप पहचान सकते हैं। तो ये अफ्रीका का मैप है, तो आपको बताना कि फर्स्ट पे यहाँ पे क्या है, सेकंड पे यहाँ क्या है, थर्ड और फोर्थ, इन जगह पे यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो अगर आप पढ़ते हैं इसमें देखते हैं, नीचे दिए हुए मानचित्र पर ध्यान दीजिए जिसमें से चार स्थान निर्दिष्ट हैं जो प्राय समाचारों में चर्चित हैं। आगे इनमें से कौन सा स्थान चेचिया है? ठीक है, चेंचिया है। नीचे दिए हुए कूट में सही उत्तर का चयन करना है। तो थर्ड नंबर पे कहाँ है यहाँ पे चेंचिया? देखिए उस साल ये करंट में रहा हुआ रहा होगा तो तब ये क्वेश्चन पूछा है, तो उससे घबराना नहीं है। राइट आंसर इसका सी है, चेंचिया। देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए सूची एक और सूची दो से आपको मिलाना है। ये कुछ द्वीप दे रखे हैं, एल्यूशन द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेरिका के अंडर में है ये, तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो ए का फोर है दोस्तों, ए का फोर देखेंगे आप, अगर ए का फोर देखेंगे, अगर आप इससे आंसर निकालना चाहेंगे, देखिए आराम से निकल गया आसानी से, ए का फोर ए राइट हो गया। लेकिन फिर भी अगर हम देखते हैं, देखिए बियर द्वीप हमें नहीं पता, लेकिन ग्रीनलैंड हमें पता है। ग्रीनलैंड किसके अंडर में है? तो डेनमार्क के अंडर में है ये, तो सी का टू है। सी का टू भी अगर आप देख लेते हैं तो उससे भी आपका आंसर निकल जाता। फिर आपका बियर द्वीप बचा और आपका बचा फ्रेंच जोसेफ लैंड। ठीक है, तो क्या बियर द्वीप किस किसके अंडर में? नॉर्वे के हैं। और फ्रेंच जोसेफ लैंड किसके अंडर में? रूस के हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे ऑप्शन पता हो, लेकिन अगर आपने एक या दो ऑप्शन भी आपको पता हो, जैसे एल्यूशन द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट है, एल्यूशन द्वीप कहाँ पर है, इस पे किसका अधिकार है? तो इस पे अधिकार है आपका अमेरिका का, और यहाँ कहाँ पे? प्रशांत महासागर में है। ठीक है, तो ये तो आपको पता है ग्रीनलैंड कहाँ पे? अटलांटिक महासागर में है। तो बी और डी ये भी आपने देखा, तो यहाँ से दो चीज़ न्यू आपको मिली होगी, बियर द्वीप और फ्रेंच जोसेफ लैंड। तो ये नॉर्वे के अंडर में है और ये रूस के अंडर में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। ये क्षेत्र कभी-कभी समाचारों में उल्लेखित होते हैं और बताना है किस देश के अंडर में है। देखिए कैट कैटालोनिया, क्रीमिया, मिंडानाओ और ओरोमिया। देखिए क्रीमिया आपने पढ़ा होगा, तो ये हंगरी के अंडर में तो नहीं है, है ना। देखिए कितना सिंपल सा वाला क्वेश्चन पूछा गया है।
देखिए क्रीमिया जो है वो हंगरी के अंडर में कहाँ है दोस्तों, ठीक है ना। तो क्रीमिया किसके अंडर में है, बहुत ही सिंपल सा वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्रीमिया किसके अंडर में, यूक्रेन, है ना। वर्तमान में शायद रूस का इस पे अधिकार हो चुका है, तो हंगरी तो है ही नहीं इसका, है ना। तो सेकंड तो सही नहीं है, तो अगर आप ए कट कर देंगे, अभी ऑप्शन देखते हैं हम आगे, ए आपने कट किया और डी आपने कट किया, तो सी और बी में से आपका आंसर होने वाला है, क्योंकि इसमें सेकंड नहीं है और सेकंड इसमें भी नहीं है, ठीक है। तो मिंडानाओ, और मिंडानाओ किसके अधिकार में, फिलीपींस के, तो ये आपका ठीक है, ठीक है। और कैटालोनिया, तो फर्स्ट और थर्ड ये आपके ठीक है। कैटालोनिया किसके अंडर में, स्पेन के अंडर में है, और मिंडानाओ किसके अंडर में है, फिलीपींस के, ठीक है। तो आपका फर्स्ट और थर्ड ठीक है, जबकि आपका सेकंड और फोर्थ ये आपके गलत है, ठीक है। और इनमें किसके अंडर में है, ओरोमिया, तो यह इथोपिया के अंडर में है, ठीक है। तो इथोपिया के अंडर में है, तो नाइजीरिया के नहीं है, तो ये वाला आपका गलत हो जाएगा। और क्रीमिया किसके अंडर में है, देखिए यूक्रेन और रूस के विवाद चलता रहता है, तो ये किसका हिस्सा है, ये यूक्रेन का हिस्सा है, जबकि हंगरी यहाँ पे दे रखा है, तो ये तो आपका गलत है, ठीक है। तो इस बेस पे इसका राइट आंसर फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड कौन सा ऑप्शन में है, तो सी ऑप्शन में है, ठीक है। देखिए लिखा है यहाँ पे, रूस जहाँ क्रीमिया को रूसी संघ के एक अंग के रूप में मान्यता देता है, वह यूक्रेन यह दावा करता है उसका अभिन्न अंग है। देखिए रूस और यूक्रेन में मतलब इसमें विवाद है कि ये किसका हिस्सा है। अब वर्तमान में ये क्रीमिया पे अधिकार जो रूस ने कर लिया है, पहले हिस्सा किसका था, यूक्रेन का, है ना। तो अगर यहाँ पे रूस या यूक्रेन होता तो उसे कंसिडर कर लेते हैं हम, जबकि यहाँ हंगरी दे रखा है, किसी और देश का नाम है, तो वैसे भी ये गलत है। तो अगला चैप्टर देखिए लैंड लॉक्ड कंट्री है, बहुत इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है, इसको हमें पता होना चाहिए। निम्नलिखित देशों में से कौन सा स्थल अवरुद्ध देश नहीं है। देखिए लैंड लॉक्ड नहीं है, लैंड लॉक्ड का मतलब क्या होता है कि वह देश जो चारों तरफ से किसी अन्य देश से घिरा हुआ हो, ठीक है, जिसकी समुद्री स्थल रेखा नहीं है, तो उसको लैंड लॉक्ड कहते हैं। तो कौन सा देश लैंड लॉक्ड नहीं है, तो लाइबेरिया। देखिए इसमें आपको मैप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, मैप पे अगर आपकी पकड़ है तो तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। अफगानिस्तान, लाओस और लग्जमबर्ग। अफगानिस्तान कहाँ है, एशिया में, लाओस भी एशिया में है, लग्जमबर्ग यूरोप में है, ठीक है। तो ये सब लैंड लॉक्ड है, जबकि लाइबेरिया लैंड, लैंड लॉक्ड नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अफ्रीका का लैंड लॉक्ड देश है? ठीक है, अंगोला, केन्या, सेनेगल, चाड। तो चाड जो देश है वो लैंड लॉक्ड है, तो बी इसका राइट आंसर है। क्या अगला क्वेश्चन है, दक्षिण पूर्व एशिया में निम्न में से कौन सा देश लैंड लॉक्ड है? तो लाओस। तो लाओस क्या है कि दोस्तों लैंड लॉक्ड देश है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न देशों में से कौन सा एक स्थलरुद्ध है? तो कौन सा स्थल है? तो बोलीविया। दक्षिण अमेरिका में है, तो कौन सा देश है वो? बोलीविया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें कोई लैंडलॉक्ड देश नहीं है? तो नॉर्थ अमेरिका में कोई भी लैंडलॉक्ड नहीं है, अफ्रीका, यूरोप, एशिया में काफ़ी लैंडलॉक्ड देश हैं, तो राइट आंसर है डी। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से कौन देश स्थल बाधित है? नीचे दिए गए कूटों में सही उत्तर का चयन करना है। देखिए अफगानिस्तान तो एक लैंडलॉक्ड देश है, आपको पता ही है। हंगरी एक लैंडलॉक्ड देश है और स्विट्जरलैंड, तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, तो डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दक्षिण सूडान के लिए सही है? सही उत्तर के चयन हेतु नीचे दिए कूट का उपयोग करना है। देखिए ये एकदम मैप पे भी सवाल है, अगर आप पे मैप पे इसकी पकड़ है तभी इस क्वेश्चन को आप कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ, ज्योग्राफी पढ़ते हुए आपको मैप पे बहुत अच्छे से पकड़ बनानी है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम अटैम्प्ट करते हैं। देखिए यह एक लैंडलॉक्ड देश है, दक्षिणी सूडान के बारे में बात कर रखा है। दक्षिण सूडान कहाँ पर स्थित है? अफ्रीका में है। तो पहला स्टेटमेंट आपका ठीक है। इसकी राजधानी अकोबा में स्थित है, ये आपका गलत है। इसकी मुख्य नदी वाइट नील है, तो ये ठीक है। इसका मुख्य धर्म इस्लाम है, ठीक है, तो ये गलत है। इसका मुख्य धर्म इस्लाम नहीं, ईसाई है। तो फर्स्ट और थर्ड ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से कौन अंतर महाद्वीपीय है? ठीक है, तो देखिए लाओस है, जॉर्जिया, टर्की और ट्यूनीसिया। तो इसमें जो जॉर्जिया है और टर्की, जॉर्जिया और तुर्की, ये कौन से देश हैं? अंतर महाद्वीपीय देश, ठीक है। अंतर महाद्वीपीय देश का मतलब क्या होता है? वह देश जो एक से अधिक महाद्वीपों में विस्तृत हो, ठीक है, जो एशिया में भी हिस्सा उनको आता हो। देखिए ऐसे है, ऐसे समझिए, ऐसे है, एशिया यहाँ पे है, यूरोप इस तरह से है और अफ्रीका इस तरह से है। तो ये देश एक से अधिक कॉन्टिनेंट में स्थित है, तो उनको बोलते हैं अंतर महाद्वीपीय देश, ठीक है। तो ऐसे कौन से देश है? जॉर्जिया है और है तुर्की। तो राइट आंसर है सेकंड और थर्ड। सेकंड और थर्ड किस स्टेटमेंट में है? बी में, तो बी इसका राइट आंसर है। देखिए एक्सप्लेनेशन को आप पढ़ेंगे तो एक से अधिक महाद्वीपों में विस्तृत देश अंतर महाद्वीपीय देश कहलाते हैं। जॉर्जिया तथा टर्की ऐसे देश हैं, टर्की मतलब तुर्की, ठीक है, जिनका विस्तार एशिया से लेकर यूरोप महाद्वीप तक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक लैंड लॉक्ड देश नहीं है? तो कौन सा है वो? अजरबैजान। ये मध्य एशिया के देश के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो इसमें से अजरबैजान एक लैंड लॉक्ड देश नहीं है, तो इसका राइट आंसर है डी।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश नहीं है? तो बेल्जियम, रोमानिया, हंगरी, यूक्रेन। तो हंगरी एक लैंडलॉक्ड देश है, तो राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से देश चारों ओर से स्थल से घिरे हैं? देखिए स्थल से घिरे यानी कि लैंडलॉक्ड है। अगर आप पढ़ेंगे आर्मेनिया, मॉन्टेनिग्रो, बोत्सवाना और इथोपिया, तो आर्मेनिया, बोत्सवाना, इथोपिया ये लैंडलॉक्ड देश है। देखिए आर्मेनिया, बोत्सवाना, इथोपिया, तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ देखिए इसमें से कहीं नहीं लिखा हुआ है। अगर आप एक्सप्लेनेशन को पढ़ेंगे, आर्मेनिया, बोत्सवाना, इथोपिया चारों ओर से स्थलों से घिरे हैं। आर्मेनिया, जॉर्जिया, अजरबैजान, ईरान एवं तुर्की से घिरा है। बोत्सवाना, नामीबिया, जाम्बिया ये सबसे घिरा है। ठीक है, देखिए वो ऑप्शन इसमें नहीं है, आर्मेनिया, बोत्सवाना, इथोपिया। तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप बताना कि कौन सा इसका राइट आंसर होना चाहिए। देखिए फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, फर्स्ट और थर्ड, फोर्थ इसका आंसर होना चाहिए जो ऑप्शन में नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला चैप्टर देशों के पुराने नाम, ये बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, एक या दो क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। देखिए सियाम का पुराना नाम हमें बताना है, सॉरी ताइवान का पुराना नाम बताना है हमें, म्यांमार का पुराना नाम क्या था, थाईलैंड का, इराक का। ठीक है, तो फार्मोसा किसका मतलब पुराना नाम है? ठीक है, फार्मोसा, देखिए फार्मोसा को पढ़िए आप, फार्मोसा किस देश का पुराना नाम है इसको हमें बताना है। तो फार्मोसा जो है दोस्तों ये आपका ताइवान का पुराना नाम है। तो बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट अगर आप देखेंगे बी इसमें है, ए में और डी में, तो बी और सी तो एलिमिनेट हो गया आपका, तो ए और डी में से आंसर है। आप देखेंगे बर्मा किसका नाम है, बर्मा म्यांमार का, तो डी का टू है, और डी का टू किसमें है, केवल और केवल डी वाले ऑप्शन में, तो राइट आंसर इसका कौन सा हो गया, डी। ठीक है, देखिए लिखा है यहाँ पे फार्मोसा किसका नाम है पुराना, ताइवान का। बर्मा किसका पुराना नाम है, म्यांमार का। सियाम किसका पुराना नाम है, थाईलैंड का। और मेसोपोटामिया किसका नाम है पुराना, इराक का। ठीक है, तो राइट आंसर आपने देखा डी है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो Harare, Salisbury, Ethiopia, Abyssinia, Ghana, Dutch Guiana, Kinshasa, Leopoldville. तो कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? देखिए हरारे जो देश है उसका पुराना नाम सेलिसबरी है, ये ठीक है। इथोपिया का पुराना नाम कौन सा है, एबिसिनिया। और किंशासा का पुराना नाम कौन सा है, लियोपोल्ड, लियोपोल्डविले। जबकि घाना का पुराना नाम डच गियाना नहीं है, इसका पुराना नाम है गोल्ड कोस्ट। ठीक है, तो गोल्ड कोस्ट इसका राइट आंसर है, तो सी राइट आंसर है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, जिम्बाब्वे पहले जाना जाता था तो किस नाम से जाना जाता था? दक्षिणी रोडेशिया। तो राइट आंसर है ए, ए इसका राइट आंसर है। देखिए अगला चैप्टर है अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखाएं। देखिए इसको पढ़ते हैं हम, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है ये भी। देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए रेडक्लिफ रेखा है, मैगिनोट रेखा, डूरंड रेखा, हिंडनबर्ग रेखा। देखिए रेडक्लिफ तो आपको पता होना चाहिए, डूरंड रेखा भी आपको पता होनी चाहिए और वही गलत है। देखिए डूरंड रेखा बांग्लादेश और भारत के बीच सीमा का निर्धारण नहीं करता है, डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण करता है, तो सी इसका राइट आंसर है। जबकि रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है, मैगिनोट रेखा फ्रांस और जर्मनी के बीच है, हिंडनबर्ग रेखा बेल्जियम और जर्मनी के बीच है। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाती है? तो सिंधु, नील, राइन, रियो ग्रांडे। तो रियो ग्रांडे इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रियो ग्रांडे नदी सीमा बनाती है, किसकी सीमा बनाती है रियो ग्रांडे? मैक्सिको और संयुक्त राज्य अमेरिका। तो मैक्सिको और अमेरिका के मध्य रियो ग्रांडे नदी सीमा बनाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो विक्टोरिया झील है जो तंजानिया और युगांडा के बीच सीमा बनाती है, तो राइट आंसर है सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे मैप दे रखा है, नीचे दिए हुए मानचित्र पर ध्यान देना है और मानचित्र में बिंदु से बनी टूटी रेखा क्या है? तो ये टूटी रेखा है, हमें बतानी है कि ये वाली रेखा कौन सी है। तो ये रेखा है आपकी डूरंड लाइन, तो राइट आंसर है ए। देखिए मैकमोहन लाइन क्या है, भारत और चीन के मध्य जो सीमा बनाती है वो मैकमोहन लाइन है, तो राइट आंसर है ए। देखिए अगला क्वेश्चन है, रेडक्लिफ लाइन सीमा निर्धारित करती है, तो आपको बताना है कि रेडक्लिफ लाइन किसकी सीमा निर्धारित करती है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच, तो राइट आंसर कौन सा है? भारत और पाकिस्तान, सी इसका राइट आंसर है। देखिए अड़तीसवीं समानांतर सीमा रेखा निम्नलिखित में से किन दो देशों को विभाजित करती है? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अक्षांशीय रेखा है ये, तो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया। तो अड़तीसवीं समानांतर सीमा रेखा किस देश को विभाजित करती है? नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को, तो राइट आंसर है डी। देखिए अगला क्वेश्चन है, नॉर्थ कोरिया और दक्षिणी कोरिया की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, तो अड़तीसवीं डिग्री, अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, तो अक्षांशीय रेखा है इस तरह से जो आपकी नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को आपस में डिवाइड करती है, तो राइट आंसर इसका सी।
देखिए अगला क्वेश्चन है, मैगिनोट रेखा थी, तो मैगिनेट रेखा क्या थी? फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा, ठीक है, तो राइट आंसर है। देखिए आपने देखा होगा यहाँ पे कुछ चार या पांच ही प्रकार की रेखा पूछी गई है कि मैगिनोट रेखा, डूरंड रेखा, हिंडनबर्ग रेखा, रेडक्लिफ रेखा, तो वही पाँच सात दस रेखा इंपॉर्टेंट है, उनको आप याद करना है। एक अड़तीसवीं आपको रेखा याद करनी है, अड़तीसवीं किसको डिवाइड करती है? नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला जो चैप्टर है वो है देशों की राजधानियाँ। बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है ये भी। देखिए ये राजधानी आपको कैसे याद करनी है, देखिए जो करंट में रहती है केवल आपको उन्हीं राजधानियों को याद करना है, उसके अलावा आपको कुछ याद नहीं करना है, नहीं तो इतने सारे देश हैं लगभग, तो कहाँ तक आप इनको याद कर पाएंगे, ठीक है। तो जो करंट में रह चुकी हैं, चर्चा में रह चुकी हैं राजधानियाँ, केवल उन्हीं को आपको याद में रखना है, बाकी आपको किसी को भी याद करने की आवश्यकता नहीं है। तो आपको बताना है कि कौन सी राजधानी किसके। देखिए म्यांमार को आप पढ़ेंगे, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस। तो म्यांमार की राजधानी कौन सी है? नेपिता, ठीक है, तो नेपिता है। कंबोडिया की राजधानी कौन सी है? नाम पिने, ठीक है, तो नाम पिने कंबोडिया की राजधानी नाम पिने, तो बी का थर्ड है। और वियतनाम की राजधानी कौन सी है? हनोई, तो वियतनाम की राजधानी है हनोई। लाओस की राजधानी कौन सी है? वियनतियन, ठीक है, तो वियनतियन लाओस की राजधानी है। देखिए इनसे घबराना नहीं है, बहुत अटपटे नाम है, इनको आपको याद भी नहीं करने हैं। जो करंट में चर्चा में रहते हैं देश, उनके आपको राजधानी याद होनी चाहिए। जैसे वर्तमान में कौन कौन से चर्चा है? इजराइल चर्चा में है, फिलिस्तीन चर्चा में है, रूस, यूक्रेन, ये सब चर्चा में, इराक, ईरान, सऊदी अरब, अमेरिका, ठीक है, तो ये चर्चा में है, तो उनको आपको याद रखना चाहिए। तो आपने देखा है, तो म्यांमार कौन से? यंगून, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है, देखिए म्यांमार, नेपिता, कंबोडिया, नोहोपेन्ह, वियतनाम, हनोई, लाओस, वियतनाम, तो सी इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो ए स्लोवेनिया, ब्रातिस ब्रातिस्लावा, ठीक है, जबकि ये उज्बेकिस्तान, ताशकंद ये सब सही है और यह सही नहीं है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक दिए गए देश की भूतपूर्व राजधानी नहीं रहा है? तो डी इसका राइट आंसर है, ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया। देखिए बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है, इनसे घबराने की मुझे लगता नहीं आवश्यकता है। मैं भी आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ कि किस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए म्यांमार की नई राजधानी कौन सी है? तो पी एन अमा, पी एन माना, ठीक है, तो पी एन माना राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो राइट आंसर है C, Nicaragua, Belmopan, Bahamas, Nassau, Costa Rica, Saint John's, सैन जोस और डोमिनिकन सांटो डोमिंगो रिपब्लिक, तो ये सही है, जबकि निकारागुआ, बेलमोपान ये सही नहीं है। देखिए मैं आपको फिर बता दूं, इनसे घबराना नहीं है आपको। जो करंट में, केवल करंट में दो चार पांच देश करंट में चर्चा में रहते हैं हर साल, उन्हीं को याद करना है, ठीक है। पेरू की राजधानी कौन सी है? लीमा। और कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे आपको, बहुत ही सिंपल मिलेंगे, जो आप देखते हैं उनको टिक कर देंगे। जैसे पेरू की राजधानी लीमा है, ये आपको याद होगा। वियना किस देश की राजधानी है? ऑस्ट्रिया, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन जो सिंपल है वे आप याद कर सकते हैं, बाकी जो करंट में है उनको आप करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देख सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर है उत्तरी कोरिया सियोल। तो उत्तरी कोरिया की राजधानी कौन सी है? प्योंगयांग, ठीक है। चिली की है सैंटियागो, अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स, इथोपिया के आदिस अबाबा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही सुमेलित नहीं है? तो जापान क्योटो, ठीक है। जापान की राजधानी कौन सी है? टोक्यो। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो नाइजीरिया रबात। नाइजीरिया की राजधानी कौन सी है? अबूजा। अबूजा राजधानी नाइजीरिया की है, तो राइट आंसर है डी। घाना की अकरा, केन्या की नैरोबी, नामीबिया की विडहाक। झुकी लाट किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इटली में। झुकी लाट के लिए प्रसिद्ध पीसा स्थित है, कहाँ पर है? इटली में। तो इटली में स्थित है, तो राइट आंसर है सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, विडहाक, अकरा, नैरोबी, लुसाका और ये केन्या, नामीबिया, घाना, जाम्बिया। देखिए ये रिपीट है, जो रिपीट है उनको तो हम छोड़ेंगे ही नहीं, ठीक है। करंट वाले भी हम बेशक छोड़ सकते हैं, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन दोस्तों इसमें से आएगा, इससे घबराना भी नहीं है। लेकिन जो बार बार मतलब पूछा जा चुका है, रिपीट है, उनको हमें याद होना चाहिए। तो विडहाक, देखिए आप देखेंगे विडहाक किसकी राजधानी है? नामीबिया की। तो ए का है टू, तो ए का टू लगाएंगे आप तो बीस का राइट आंसर होगा। लेकिन आपको याद रखना है, देखिए केन्या की राजधानी कौन सी है? नैरोबी है। नामीबिया की राजधानी है विडहोक, घाना की राजधानी है अकरा, जामीबिया की राजधानी है लुसाका। देखिए मेन उद्देश्य हमारा क्या है, आपको जो रिपीट क्वेश्चन है, फोकस एरिया जो है वो हमें आपको बताना, ठीक है। और क्वेश्चन को कैसे हमें हैंडल करना है, इस प्रकार से हैंडल करना है। और सारे क्वेश्चन हमें करने नहीं होते हैं एग्जाम में, कुछ क्वेश्चन छोड़ने भी होते हैं, छोड़ना भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन स्किप करना भी आपका अटेम्प्ट करना ही है वो, ठीक है। तो उससे घबराना नहीं है आपको। अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे आप। देखिए केन्या, युगांडा, उज्बेकिस्तान, यूक्रेन, और यहाँ पे लिखा है ताशकंद, नैरोबी, कीव, कंपाला। देखिए यूक्रेन देखते ही आप कीव पर टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यूक्रेन की राजधानी कौन सी है? कीव है, चर्चा में बहुत रहती है। देखिए उज्बेकिस्तान की राजधानी कौन सी है? ताशकंद है। केन्या की राजधानी नैरोबी है, युगांडा की राजधानी कंपाला है। तो राइट आंसर इसका कौन सा है? बी इसका राइट आंसर है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सम्मिलित नहीं है? तो बर्लिन जर्मनी, तो राइट आंसर है कौन सा? बी। कोपनहेगन डेनमार्क। देख कोपनहेगन पता होना चाहिए क्योंकि करंट उसमें इन्वायरमेंट में भी पढ़ते हैं हम कि कोपनहेगन सम्मेलन हुआ था, ठीक है। पेरिस कहाँ पे? फ्रांस की राजधानी पेरिस, तो ये तो हमें पता होना चाहिए। ओस्लो नॉर्वे। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो राइट आंसर है बी, बिश्केक ताजिकिस्तान, ठीक है। बिश्केक किर्गिस्तान की राजधानी है, ताजिकिस्तान की राजधानी नहीं है, तो राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है देखिए, Bulgaria, Georgia, Iceland, Norway, Oslo, Reykjavik, Sofia, तिल तिलबिस, ठीक है, तिबलिसी, जो भी है इसका, तो राइट आंसर इसका ए है। लेकिन निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सम्मिलित है? तो आपको बताना है, तो लेबनान बेरूत, तो यह सम्मिलित सही है आपका, जबकि ए सी और डी ये गलत है आपका। यूक्रेन की राजधानी अकमोला नहीं है, कीव है, ये तो हमें पता ही है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो चीन की राजधानी बीजिंग है, शंघाई नहीं है, तो ए सम्मिलित नहीं है, जबकि कनाडा की ओटावा है, ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा, रूस की मास्को। ये अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। बुरुंडी, कजाकिस्तान, लाओस, माली, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन से देश की कौन सी राजधानी है। देखिए बुरुंडी है आपकी बुजम्बुरा, बुरुंडी की राजधानी कौन सी है? बुजम्बुरा, ठीक है। और माली की जो, जो राजधानी है आपकी वो है बमाको, ठीक है। तो माली की राजधानी आपका बमाको, बुरुंडी की राजधानी है आपकी बुजम्बुरा, ठीक है। तो ए का है थर्ड, डी का है टू, तो ए का है थर्ड आप देखेंगे, ए का है थर्ड, देखिए ए का थर्ड है तो ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर है। देखिए अभी दोबारा हम चेक करते हैं कि बुरुंडी की जो राजधानी है वो है थर्ड, तो ए का हम थर्ड देखते हैं, तो ए का थर्ड किसमें, तो ए में है और आपका है सी, है ना, तो अभी हमने सी में है नहीं देखा था। और जो माली है डी, डी का है टू, तो डी का टू आप देखेंगे, देखिए डी है ना आपका, तो फोर्थ इसमें तो नहीं है ए में, ना बी में है, तो डी का है टू, तो डी का टू दोस्तों किस में है? केवल और केवल सी में, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर है। देखिए बुरुंडी की राजधानी आपकी बुजुम्बरा, कजाकिस्तान के अस्ताना, लाओस के वियतनाम वियंतियाने और माली के बमाको, तो राइट आंसर है सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो इथोपिया लुसाका, ठीक है, राइट आंसर है सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। देखिए अजरबैजान है, गैम्बिया है, कजाकिस्तान है, लातविया है और राजधानी यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, तो अजरबैजान की राजधानी कौन सी है? बाकू। गैम्बिया की राजधानी है बांजुल, कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना, लातविया की राजधानी है रिगा। ठीक है, तो राइट आंसर इसका ये है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? बुडापेस्ट हंगरी, किसानसा जैरे और नैरोबी केन्या और क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड। तो क्राइस्ट चर्च इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक राष्ट्रीय राजधानी नहीं है? तो बोन, तो राइट आंसर है बोन। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? तो सिडनी। देखिए बहुत ही फैक्चुअल है, आप इस चैप्टर को छोड़ भी सकते हैं, ऐसा घबराना नहीं है। देखिए मैं तो केवल आपको इसलिए यहाँ पे एग्जाम में यहाँ पे क्वेश्चन करा रहा हूँ इस वीडियो में, ताकि आप फोकस एरिया आपको पता लग जाए और आपको पता लग जाए क्वेश्चन एग्जामिनर ने कैसे पूछ रखे हैं। ठीक है, और कुछ रिपीट जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं वे आपको पता लग जाए। मुख्य उद्देश्य हमारा ये है। देखिए बहुत ही फैक्चुअल डेटा है, ये किसी भी व्यक्ति को याद रखना पॉसिबल नहीं है। इनको, इनको कैसे आपको सोल्व करना है, जो करंट अफेयर में चर्चा में रहेंगे केवल उन्हीं से आपको उनको सोल्व करना है। देखिए हेलसिंकी की राजधानी देखिए इतनी सारी है, हेलसिंकी हम एग्जाम में भूल जाएंगे बहुत सारे, हमें केवल ज्योग्राफी थोड़ी ना पढ़नी है, हमें बहुत सारे सब्जेक्ट और भी तो हैं जैसे हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, और उन सब के अपने फैक्चुअल क्वेश्चन है, फैक्चुअल डेटा है, तो कहाँ तक हम इतनी चीज़ याद करेंगे, तो इनसे घबराना नहीं है आपको। देखिए अगला जो क्वेश्चन है, सूची को सूची दो से मिलाना है। ब्राज़ील है, हवाना, क्यूबा, ब्राजीलिया और केन्या है लुसाका। तो अगला जो डी देखते हैं, डी में क्या लिखा है, देखिए डी में लिखा है जाम्बिया और नैरोबी। देखिए ब्राजीलिया की जो ब्राजील है किसकी राजधानी है? ब्राज़ील की है। हवाना किसकी राजधानी है? क्यूबा की है। नैरोबी किसकी राजधानी है? केन्या की है। और लुसाका जाम्बी जाम्बिया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है बी, बी इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, Brazil, Costa Rica, Peru, Ivory Coast. देखिए ये तो बार बार एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। जैसे ब्राज़ील की जो राजधानी है वो कौन सी है? तो ब्राज़ीलिया है ना। देखिए यहाँ पे ये शहर दे रखे हैं, तो ब्राज़ील जो सबसे इंपॉर्टेंट शहर है रियो डी जेनेरिया, आपने सुना होगा, इन्वायरमेंट में नाम सुना होगा रियो डी जेनेरिया। तो ये कहाँ पे स्थित है? ब्राज़ील में। तो ए का है थर्ड, तो ए का थर्ड आप देखेंगे तो सी और डी में है, तो ए कट गया इस बेस पे और बी भी कट गया है, तो सी या डी में से आंसर होगा। कोस्टा रिका दोस्तों कहाँ, किस देश में स्थित है ये कोस्टा रिका? देखिए कोस्टा रिका है सैन जोस, तो सैन जोस में कोस्टा रिका, तो बी का है टू, तो बी का टू आप देखेंगे तो बी ये रहा और टू है केवल सी में, तो सी इसका राइट आंसर है, है ना, तो सी राइट आंसर है। देखिए पेरू है, पेरू में देखिए लीमा है, लीमा। आइवरी कोस्ट में कहाँ है? यामुसिका। देखिए कितने सारे फैक्चुअल डेटा कहाँ तक आप याद करेंगे।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका सही सम्मिलित नहीं है? तो फिनलैंड, ओस्लो। तो राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है, सम्मिलित करना है। देखिए श्रीलंका, मालदीव, बर्मा, जिम्बाब्वे, मॉरिशस, ये बहुत सारे यहाँ पे देश के नाम दे रखे हैं। और ये पे ये क्या दे रखे हैं, Male, Rangoon, Colombo, Harare, Port Louis. तो इसका जो राइट आंसर है वो ए है, ए इसका राइट आंसर है। क्यों? रंगून बर्मा की पूर्व राजधानी थी, कोलंबो श्रीलंका की थी, माले मालदीव की है, हरारे जिम्बाब्वे की है और पोर्ट लुइस मॉरिशस की राजधानी है, मॉरिशस, है ना। तो राइट आंसर इसका ए है। देखिए अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। ऑस्ट्रेलिया, तजाकिस्तान, तंजानिया, स्विट्जरलैंड। देखिए इस ऑस्ट्रेलिया का हमें पता होना चाहिए, है ना। तो इस प्रकार के तो राजधानी हम बता सकते हैं। तो ए का है फोर, कैनबरा। तो सी या डी में से आंसर होगा, तो ए और बी तो इस बेस पे कट गया, ठीक है। इसका राइट आंसर सी है। कैनबरा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, दुशांबे तजाकिस्तान की राजधानी है, डोडोमा तंजानिया की राजधानी है, डोडोमा, और बर्न स्विट्जरलैंड की राजधानी है। तो राइट आंसर है सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। देखिए यहाँ देश दे रखे हैं, नगर है, वेनेजुएला, न्यूजीलैंड, कोलंबिया और है साइप्रस। तो साइप्रस देखिए डी इसका जो राइट आंसर है, साइप्रस में निकोसिया यहाँ पे नहीं है। देखिए सही सम्मिलित पूछा है ना, तो हाँ, तो इसका जो राइट आंसर है डी है। साइप्रस में कहाँ है, निकोसिया है। जबकि काराकस नगर कहाँ है, वेनेजुएला में है, बोगोटा कोलंबिया में है, वेलिंगटन न्यूजीलैंड में है, निकोसिया साइप्रस में। तो डी इसका राइट आंसर है, ए बी सी आपका नहीं है तो वह गलत है। देखिए अगला क्वेश्चन है, सूची निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो मालदीव, मालाबो, ठीक है, ये सही सम्मिलित नहीं है, तो राइट आंसर है डी। देखिए अगला क्वेश्चन है, पराग्वे की राजधानी कौन सी है जहां का भारत के उपराष्ट्रपति ने मार्च 2019 में दौरा किया था? तो अंसिसियन, ठीक है, तो राइट आंसर है ए। देखिए करंट में पूछा गया है, तो करंट में जो चर्चा में रहेंगे वो हम करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नहीं तो इस तरह से अगर हम सारे देश की राजधानी याद करेंगे, इंपॉर्टेंट शहर याद करेंगे, तो दोस्तों हम ज्योग्राफी में ही उलझे रह जाएंगे, बाकी सब्जेक्ट कब पढ़ेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। तो उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है, ताजिकिस्तान की राजधानी है कौन से, दुशानबे, किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक और तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है अश्गाबात। तो राइट आंसर है इसका ए, इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश सही सम्मिलित नहीं है? तो कैप वर्ड बामाको, तो राइट आंसर इसका डी है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो हमें बताना है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, डोमिनिका सेंट डोमिंगो, तो राइट आंसर है बी।
तो इस वीडियो में दोस्तों हमने कुछ दो तीन चैप्टर देखे हैं। अगला चैप्टर विश्व का नगर है, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है और बहुत ही फैक्चुअल डेटा इनमें पूछते हैं, तो इनसे घबराने की आवश्यकता आपको नहीं है। अब तक हमने इसमें कितने चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, तो पंद्रह सोलह चैप्टर इसमें पढ़ चुके हैं, सत्रह बल्कि सत्रह चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, ये अठारहवां चैप्टर है विश्व के नगर। तो इस वीडियो में हमने कौन कौन से चैप्टर देखे हैं, हमने देखा है तेरह चैप्टर, चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह, ये चैप्टर हमने देखे हैं। कुछ छोटे छोटे चैप्टर हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ये चैप्टर पढ़ेंगे विश्व के नगर, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching.